नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी और आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। आज की वीडियो में ये है कि हम एक ऐसी अजीब चीज़ के बारे में आपको बता रहे हैं जिससे आप अपने बालों को बहुत ही ज़्यादा लंबा और घना देख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब मैं बात कर रही हूँ साबूदाने की। साबूदाना वैसे तो हमारे यहाँ व्रत और त्योहारों में ही काम आता है, पर ये अन्न में भी काउंट नहीं किया जाता दोस्तों, तो यह हमारे लिए एक फल की तरह काम आता है। साबूदाना में भरपूर मात्रा में प्रोटीन, विटामिन्स, मिनरल्स और कैल्शियम पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर को आवश्यक पोषक तत्व देते हैं, जो शरीर को स्वस्थ और सेहतमंद बनाते हैं। इसमें कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो हमारे नर्वस सिस्टम को बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और स्वस्थ बनाते हैं। साबूदाने में पोटेशियम होता है जो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। यह कार्बोहाइड्रेट से भी बहुत ज़्यादा भरपूर होता है जो आपका सारा दिन एनर्जी लेवल को बहुत ज़्यादा हाई रखता है। साथ ही वजन बढ़ाने में बहुत ही ज़्यादा कारगर सिद्ध होता है। दोस्तों, साबूदाने की एक ऐसी खासियत है जो तो ना आपने कभी सुनी होगी, ना ही आपने कहीं देखी होगी। आज हम आपको साबूदाने से बाल घने और 6 इंच लंबे करने का तरीका बता रहे हैं। यह बहुत ही ज़्यादा कारगर माना गया है। चलिए दोस्तों, ऐसे ही कुछ मैं आपको उपाय बताती हूँ जिनका आप प्रयोग कर साबूदाने से अपने बाल कर सकते हैं लंबे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करती हूँ बालों को कैसे झड़ने से रोका जाए। साबूदाने के तेल में जैतून का तेल मिलाकर यानी कि ऑलिव ऑयल मिलाकर आधे घंटे तक बालों पर लगा रहने दें, तो आपको इससे हेयर फॉल की प्रॉब्लम तो बिल्कुल दूर ही हो जाएगी। साबूदाने के पाउडर में दही व गुलाब जल और शहद को मिलाकर अपने बालों की जड़ों में लगाने से बालों में बहुत ही ज़्यादा शाइन भी आती है। जी हाँ दोस्तों, चमकदार बालों के लिए भी यह बहुत ज़्यादा कारगर उपाय करता है। अपने बालों की लंबाई के हिसाब से दही में अंडे की जर्दी को मिलाकर साबूदाना अच्छे से मिक्स कर लें। इस पैक को आप ब्रश की मदद से लगाएं तथा 30 मिनट बाद अपने बालों को शैम्पू से धो लें। और दोस्तों याद रहे, शैम्पू भी माइल्ड होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, एक टेबलस्पून शहद, एक टेबलस्पून दही, आधा चम्मच नारियल का तेल और पिसे हुए साबूदाने को मिक्स कर कर हेयर पैक तैयार कर लें। इससे आप अपने बालों में दो घंटे तक लगा रहने दें और उसके बाद अपने हेयर वॉश कर लीजिए। दोस्तों, अगर आप ये रात भर लगा रहने देते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर माना जाता है, क्योंकि आप पूरी रात इसको लगा रहने दें सुबह उठकर बाल धोएंगे तो आप अपने बालों में कुछ चमत्कार ही पाएंगे। तो दोस्तों ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है और आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। आप लगाइए और आराम से सो जाइए। सुबह उठकर सर देखिए और आपके बाल ऐसे चमत्कार हो जाएंगे और आप इसका कुछ दिनों में रिजल्ट भी नजर आएगा। कुछ दिनों में बाल आपके इतने लंबे हो जाएंगे कि आप खुद ही शॉक्ड होने लगेंगे। जी हाँ दोस्तों, बालों की बदबू को खत्म करने के लिए भी साबूदाना बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। एक बाउल में एक अंडा और साबूदाना डालकर अच्छे से उसे बीट कर लें। दोस्तों अब आप सोच रहे होंगे कि अंडा तो बहुत ज़्यादा बदबू फैलाता है, तो आप अंडे से कैसे हटाएंगे बदबू को? तो दोस्तों चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इस बदबू को कैसे हटाना है। इसे आप अपने बालों पर तीन घंटे तक लगा रहने दें। फिर आप इसे सिंपल पानी से धोएं और उसके बाद शैम्पू से प्रयोग कर इसे धोएं ताकि अंडे की बदबू के साथ साथ सारे बालों की बदबू भी चली जाए। और दोस्तों अगर आप इसको धोएंगे शैम्पू से तो आपके बालों से अंडे की बदबू तो चली ही जाएगी, उसके साथ और जो बदबू आपके बालों से आती है वो भी दूर हो जाएगी। तो दोस्तों आप सब इनका उपाय कर कर अपने बालों को कीजिए लंबा, घना और चमत्कार। आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए टिप्स एक नए वीडियो के साथ। तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा।